नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, अगर आपने भी राजस्थान महिला सुपरवाइजर का एग्जाम दिया है तो मैं आज आपके साथ में विथ सॉल्यूशन पेपर लेके आया हूं दोस्तों, जिसमें मैथ, इंग्लिश, हिंदी, जीके सबका मैं सॉल्यूशन करके बताऊंगा। दोस्तों, मैथ के क्वेश्चन है, रीजनिंग के क्वेश्चन है, उनका सबका सॉल्यूशन वाइज क्वेश्चन सारे बताने वाला हूँ। तो आप वीडियो के अंत तक दोस्तों जरूर बने रहे और साथ में अपने पेपर को चेक करने के बाद में कमेंट बॉक्स में अपने नंबर जरूर लिखे, ताकि दोस्तों मैं जल्दी आपके लिए एक्सपेंडेड कट ऑफ का वीडियो भी लेके आऊं। तो चलो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं किया तो दोस्तों लाइक ज़रूर कर दे, और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर दोस्तों अभी तक नए हैं तो सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब जरूर कर दे और साथ में बेल आइकन भी दबा दे, ताकि दोस्तों जो राजस्थान महिला सुपरवाइजर उससे संबंधित कोई भी इन्फॉर्मेशन आए तो हम सबसे पहले आपको अपडेट कराए। तो चलो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करता हूं। उससे पहले आपको एक इंपॉर्टेंट बात बता दूं, जो आपको मैं answer key बताने वाला हूं इसमें आपको 100% एक्यूरेसी मिलने वाली है। तो चलो दोस्तों हम सबसे पहले जीके से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन देखते हैं, जो निम्न में से कौन सा आकर्षण पर्यटन केंद्र करौली जिले में स्थित नहीं है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा वो होगा जो नाहर नाहर सागर कुंड है वो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न निम्नलिखित क्षेत्र में से लिम्बाराम प्रसिद्ध नाम किससे संबंधित है? दोस्तों इसका सही जो राइट आंसर है वो है खेल से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, राजस्थान की कौन सी विख्यात लोक देवी का संबंध चूहों से है? तो दोस्तों ये सब जानते हैं जो करणी माता है उनका संबंध चूहों से है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कविराज श्यामल दास द्वारा रचित महत्वपूर्ण कृति कौन सी है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है वीर विनोद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, निम्न में से राजस्थान की ताम्र युगीन सभ्यता में सबसे प्रमुख सभ्यता कौन सी थी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है वो है आहड़ सभ्यता। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, राजस्थान के किस जिले में गणेश्वर स्थल स्थित है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो होगा, इसका जो डी आंसर है सीकर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बागोर सभ्यता किस नदी के किनारे पर अवस्थित है? तो दोस्तों बागोर सभ्यता है वो है कोठारी नदी के तट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, बेराट प्राचीन भारत में किस जनपद की राजधानी? बेराट है वो है दोस्तों मत्स्य जनपद की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से महीने में तीज का त्योहार मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों श्रावण में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, धौलागढ़ देवी का मेला राजस्थान के किस जिले से जुड़ा हुआ है? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों अलवर जिले से जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा वस्त्र राजस्थान में प्रतिष्ठा का सूचक माना जाता है? तो इसका राइट आंसर है पगड़ी। अगला क्वेश्चन है, कुंभलगढ़ दुर्ग का शिल्पी कौन था? तो इसका राइट आंसर होगा मंडन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो तारकसी आभूषणों के लिए राजस्थान का कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो होगा नाथद्वारा।
अगला क्वेश्चन है, कोटा के किस शासक के काल में शिकार का चित्रण कोटा शैली का प्रतीक बना? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है राव माधो सिंह। अगला क्वेश्चन है, राजविलास की रचना किसने लिखी थी? तो दोस्तों राजविलास की रचना है वो लिखी थी हेम कवि ने। अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर 56, किस प्रसिद्ध मांड गायिका को कला के क्षेत्र में योगदान के लिए 1982 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा वो है अल्लाह जिल्ला बाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा लोक नृत्य होली पर नहीं किया जाता? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है पणियारी। पणियारी है जो होली के अवसर पर नृत्य नहीं किया जाता, साथ में गेर, चंग और नेजा ये सारे किए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सा युगम गलत सुमेलित है? तो दोस्तों आप देख सकते हैं जो पाबूजी है वो कोलो है, कोलो में स्थित है तेजाजी खंडाल, रामदेव जी रामदेवरा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा मल्लीनाथ जी गागरोन। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के किस ऐतिहासिक धरोहर धरोहर को यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज सूची में शामिल नहीं किया गया? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो होगा जंतर मंतर, जबकि कुंभलगढ़ किला, आमेर की हवेलियां और चित्तौड़गढ़ को जो विश्व यूनेस्को धरोहर है उसमें शामिल किया गया है। अगला क्वेश्चन है, दो मुँह का चूल्हा व बहुत प्रकार के बर्तनों के साथ सिलबट्टा व पेन निम्नलिखित में से किस स्थान से खुदाई हुई है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है आहड़ सभ्यता से। अगला क्वेश्चन है question number sixty one, Mewar Naresh Rana Amar Singh एवं राणा करण सिंह की छतरियां अवस्थित है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो होगा जो मंडोर जोधपुर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका लेखक वीरभान था? तो वीरभान दोस्तों लेखक था राज रूपक का। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी थ्री, प्रसिद्ध मीनाकारी थेवाकला का संबंध किस स्थान से है? तो दो, दोस्तों इसका राइट आंसर है प्रतापगढ़। ये तो क्वेश्चन दोस्तों बहुत ही बार पूछा गया है, अभी हाल ही में राजस्थान पुलिस का जो एग्जाम हुआ था उसमें भी पूछा पूछा गया था, साथ में राजस्थान एलडीसी के एग्जाम में भी यही क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो दोस्तों 64 नंबर क्वेश्चन, विश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे? तो इसका राइट आंसर होगा वो जाम्भोजी। अगला क्वेश्चन है, सर वीटी कृष्णाचारी किस राज्य के दीवान थे? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों जयपुर के। क्योंकि दोस्तों मैं जल्दी जल्दी आपको बता रहा हूँ कि इतना टाइम आपके पास भी नहीं है कि आप हर एक एक क्वेश्चन का हम पूरा विस्तार से चर्चा करें। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं हम 66, निम्नलिखित में से कौन सा समूह गलत है? निम्नलिखित में से कौन सा समूह है वो गलत है? तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों कोआला वन्य जीव अभ्यारण्य जो ऑस्ट्रेलिया है वो इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सी सुपकोरा मुख्यतः किस शहर से संबंधित है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है लंदन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा गुजरात के तटीय क्षेत्र पर स्थित नहीं है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है कलम्ब क्रिक।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, राजस्थान में 2011 में राज्य के औसतन लिंगानुपात से कम लिंगानुपात रखने वाले कितने जिले हैं? तो इसका राइट आंसर होगा 18। सेवेंटी क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना भारत के नक्शे पर सबसे उत्तर में है? तो इसका राइट आंसर है मालवा का पठार। सेवेंटी वन क्वेश्चन देखें, निम्नलिखित राज्यों में से किस एक में नामचिक नामपुक कोयला क्षेत्र स्थित है? तो इसका राइट आंसर है वो है अरुणाचल प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से ग्लोब के कौन से भाग में पेंगुइन की अधिकांश जनसंख्या का निवास है? तो दोस्तों 72 का जो राइट आंसर है वो है दक्षिणी ध्रुव क्षेत्र। अगला क्वेश्चन है, विश्व पर्यावरण दिवस 2018 का प्रसंग जो थीम है वो क्या थी? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों 73 का वो है प्लास्टिक प्रदूषण को परास्त करना, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका संबंध अम्लीय वर्षा से है? तो दोस्तों अम्लीय वर्षा अगर 5.5 से कम होती है तो उसे अम्लीय वर्षा बोलते हैं, लेकिन इसके ऑप्शन में नहीं है तो हम देख सकते हैं जो 5.6 है वो इसका राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर ए। वर्ष 2018 में लॉन्च किया गया सफर संबंधित है। तो 2018 में लॉन्च किया गया सफर संबंधित है, वो किससे संबंधित है दोस्तों? वो है वायु गुणवत्ता एवं मौसम पूर्वानुमान, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पलाना जिस खनन के लिए जाना जाता है, पलाना किस खनन के लिए जाना जाता है दोस्तों? तो इसका राइट आंसर होगा कोयला के लिए। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के किस जिले में टपूकड़ा औद्योगिक क्षेत्र स्थित है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है वो होगा अलवर, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के किस जिले में लीलवानी खान स्थित है? राजस्थान के कौन से जिले में लीलवानी खान स्थित है दोस्तों? यह है Banswara, option number B. 79 number question में राजस्थान के किस जिले में आकल वुड फोसिल पार्क स्थित है? दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी, जैसलमेर। अगला क्वेश्चन है, बेलाडीला खान संबंधित है। बेलाडीला खान है वो किससे संबंधित है दोस्तों? लोहे अयस्क से, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन की बात करें दोस्तों इक्यासी नंबर की, तो सीओपी ट्वेंटी फोर का आयोजन निम्न में से किस देश से हुआ है? तो दोस्तों ये किस देश से हुआ है? ये हुआ है पोलैंड से, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, मानस नामक प्रसिद्ध वन्य जीव क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों असम, ऑप्शन ए। मंगला तेल क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? तो इसका दोस्तों राइट आंसर होगा वो होगा राजस्थान, बी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, निम्नलिखित में से किस मवेशी की प्रजातियां चोकला, मगरा व नाली है? तो इसका राइट जो आंसर है वो होगा भेड़, ऑप्शन नंबर बी। अगले क्वेश्चन की बात करें 85 नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो सही सुमेलित कौन सा नहीं है इसमें यह पूछा है, तो इसका ऑप्शन नंबर सी जो यूराल पर्वत है ब्राज़ील, वो इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, अब हिंदी के क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। गवेषणा शब्द का सही संधि विच्छेद क्या है? तो इसका जो सही संधि विच्छेद होगा वो होगा गो प्लस ऐसना। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों हम, वाच्य का प्रभाव किस पर पड़ता है? तो वाच्य का प्रभाव पड़ता है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, कर्म पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सकर्मक क्रिया का चयन कीजिए। तो सकर्मक क्रिया का चयन करना है दोस्तों, इसमें इसका होगा आंसर ऑप्शन नंबर ए, डूबा। अब अगले क्वेश्चन की बात करें, सचरित्र रचना कौन सा उपसर्ग है? सचरित्र जो रच, सचरित्र शब्द में कौन सा उपसर्ग है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा डी, सत प्लस उपसर्ग, जो सत्य होगा वो। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, किसी के सामने मेरी आदत नहीं रिक्त स्थान के लिए उचित मुहावरा क्या है? इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, हाथ फैलाना। अगले क्वेश्चन की बात करें 91, निम्नलिखित में से कौन सा विलोम युग्म सही नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सी, समुख और आमुख। अगले क्वेश्चन की बात करें बानवे नंबर, तो निम्न में से किस विकल्प में सभी शब्द अर्जुन के पर्यायवाची है? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों धनंजय, धनंजय, पार्थ, कौन्तेय और गुडाकेश। अगला क्वेश्चन है, हिंदी के प्रचार में आज भी बड़े बड़े संकट है, उपयुक्त वाक्य में किस प्रकार की अशुद्धि है? तो दोस्तों जो क्वेश्चन नंबर 93 है उसका जो राइट आंसर है वो है सर्वनाम संबंधी अशुद्धि इसमें है। अगला क्वेश्चन है, किसकी कोई संतान न हो, उपयुक्त वाक्यांश के लिए सही शब्द क्या होगा? तो इसका जो राइट आंसर है वो दोस्तों वो होगा निसंतान, ऑप्शन डी। पिचानवे नंबर क्वेश्चन है, विस्पर अंग्रेजी शब्द के लिए सही हिंदी शब्द क्या? जो विस्पर है उसका हिंदी अर्थ बताना, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, कानापुसी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है 96, जनहित याचिका की अवधारणा का प्रारंभ किस देश से हुआ था? दोस्तों जनहित याचिका की जो अवधारणा है उसका जो प्रारंभ हुआ था वो हुआ था संयुक्त राज्य अमेरिका से। अगला क्वेश्चन है, भारत के नियंत्रक तथा महालेखा परीक्षक के वार्षिक प्रतिवेदन का सर्वेक्षण विस्तार विस्तार से करती है, तो वो कौन करती है दोस्तों? 97 नंबर क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, वित्त मंत्रालय की सलाहकार समिति। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अधीन राज्यपाल राष्ट्रपति के विचार के लिए किसी विधेयक को आरक्षित रख सकता है? तो इसका राइट आंसर होगा अनुच्छेद 200, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, संविधान की किस अनुसूची में दल बदल विरोधी प्रावधानों का उल्लेख किया गया है? तो ये किया गया है दोस्तों दसवीं अनुसूची में, ऑप्शन नंबर सी। अब सौ नंबर क्वेश्चन है, उसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों आप देख सकते हैं, राजस्थान लोक सेवा गारंटी अधिनियम कब लागू किया गया? तो दोस्तों ये आपको पता है चौदह नवंबर 2011 को लागू किया गया था, ऑप्शन नंबर ए। अब क्वेश्चन नंबर 101 में है, निम्नलिखित में से किस वाद में यह कहा गया था कि प्रस्तावना भारतीय संविधान का अंग नहीं है? तो 101 नंबर क्वेश्चन है, उसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो होगा ए, बेरूबाड़ी वाद।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, भारत की प्रथम पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? जो भारत की प्रथम पंचवर्षीय योजना थी वो थी जो हेरोड डोमर मॉडल था, उस पर आधारित थी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से कथन केंद्रीय सतर्कता आयोग के बारे में सही है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वन एक सौ तीन नंबर क्वेश्चन है, इसका होगा ऑप्शन नंबर डी, एक दो तीन चार, मतलब चारों ही सही है दोस्तों इनसे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 104, मूल भारतीय संविधान के संविधान किसके द्वारा हस्तलिखित है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो होगा option number C, Prem Bihari Narayan Raizada के द्वारा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा प्रस्ताव सहायक प्रस्तावों की श्रेणी में नहीं आता? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, जो स्थानापन्न प्रस्ताव है उसके द्वारा। अगला क्वेश्चन है, चंपारण के किसानों का नेतृत्व करने के लिए गांधी जी को किसने आमंत्रित किया था? तो दोस्तों किसने आमंत्रित किया था? इसका जो राइट आंसर है वो है option number B, Rajkumar Shukla ने। अगला क्वेश्चन है, किस देश को यूरोप का सिक मैन कहा जाता है, मतलब बीमार आदमी बोला जाता है? तो ये कहा जाता है दोस्तों तुर्की को, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जो दी इंडियन एसोसिएशन का संस्थापक कौन था? तो इसका जो राइट आंसर है वो होगा Surendra Nath Banerjee, option number A. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 109, फ्रांसीसियों द्वारा मद्रास अंग्रेजों को पुनः लौटा दिया गया इस संधि के माध्यम से, वो संधि कौन सी थी? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन नंबर ए, एक्स लो सेपेन सत्रह सौ उनपचास। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस मुगलकालीन इमारत में पित्रा द्यूरा का प्रथम बार प्रयोग किया गया था? तो प्रथम बार प्रयोग किया गया था दोस्तों, ये किया गया था 110 नंबर क्वेश्चन है, उसमें किया गया था दोस्तों बुलंद दरवाजा जो अकबर ने बनाया था। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय जोधपुर के महाराजा कौन थे? तो जोधपुर के महाराजा थे दोस्तों महाराजा तख्त सिंह। अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर 112, निम्नलिखित में से कौन निरंजनी संप्रदाय के संस्थापक थे? तो इसके संस्थापक थे दोस्तों संत निर्जन नाथ। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा काल कालीबंगा सभ्यता से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर होगा वो होगा 2500 से 1500 ईस्वी पूर्व, option number A. Question number 114, Jaipur का कौन सा शासक तीन मुगल बादशाह जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब की सेवा में रहा था? कौन रहा था दोस्तों? इसका जो राइट आंसर है वो होगा Mirza Raja Jai Singh, option C. Question number 115, किस समाचार पत्र के माध्यम से विजय सिंह पथिक ने बिजोलिया किसान आंदोलन को भारत में चर्चित बनाया था? तो उसका जो न्यूज़पेपर है उसका नाम आपको बताना। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो होगा ऑप्शन नंबर ए प्रताप।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका संबंध पूना में मी रेड की हत्या से था? रेड की जो हत्या है वो किसने की थी? जो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, चापेकर बंधु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन नंबर 117 सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन में यूएन चार्टर पर सदस्यों के हस्ताक्षर थे। तो दोस्तों कितने सदस्यों के हस्ताक्षर थे? ये थे 193, एक सौ तिरानवे सदस्यों के हस्ताक्षर थे। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर के किस अनुच्छेद में सदस्यता का जिक्र किया गया था? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों 118 नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी छः। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अठारह में बंबई में आयोजित कांग्रेस अधिवेशन में महिलाओं ने भाग लिया, निम्न में से किस महिला ने इसमें भाग नहीं लिया? मतलब तीन महिला ऐसी है जिन्होंने भाग लिया, एक वो महिला बताने जिन्होंने इसमें भाग नहीं लिया। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों ये होगा option number C, Swarn Kumari Ghoshal ने। शिकागो में अठारह सौ तिरानवे में आयोजित विश्व धर्म संसद में निम्न में से किसने भाग लिया? तो दोस्तों ये तो आपको पता होगा स्वामी विवेकानंद ने लिया था, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है वो क्वेश्चन नंबर 121, रेपो दर में वृद्धि का प्रभाव होगा। तो रेपो दर में जो वृद्धि है उसका प्रभाव होगा वो उसे बोलते हैं वाणिज्य बैंकों के पास तरलता में कमी, ऑप्शन ए राइट आंसर। 122 क्वेश्चन नंबर 122 है, राष्ट्रीय आय लेखांकन का जनक किसे कहा जाता है? तो राष्ट्रीय जो आय लेखांकन है उसका जनक क्या कहा जाता है? जे एम कीन्स को। अगला क्वेश्चन है, बजट में राजस्व घाटा होता है। जो बजट में राजस्व घाटा होता है वो होता है ऑप्शन नंबर सी, राजस्व व्यय और राजस्व प्राप्तियों से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान रिफाइनरी लिमिटेड पचपदरा बाड़मेर के बारे में क्या सही नहीं है? तो दोस्तों जो 124 नंबर क्वेश्चन है इसका जो राइट आंसर है वो है इसमें एच पी सी एल का हिस्सा चौहत्तर प्रतिशत है, ये ऑप्शन सही नहीं है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, विश्व के गंवार के कुल निर्यात में भारत गंवार के निर्यात का हिस्सा कितने प्रतिशत है? भारत का हिस्सा कितने परसेंट है दोस्तों? यह है नब्बे परसेंट ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2017-18 में भारत के सकल मूल्यवर्धन में सेवा क्षेत्र का हिस्सा कितना प्रतिशत है? 2017-18 में जो सेवा, सेवा क्षेत्र है उसमें भारत का कितने प्रतिशत है? तो इसका जो राइट आंसर है वो होगा दोस्तों पचपन पॉइंट दो प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के पहले मानव विकास प्रतिवेदन का मुख्य विषय था। तो उसका मुख्य विषय क्या था दोस्तों? उसका मुख्य विषय था वो था जो वैश्वीकरण के युग में स्थायी आजीविका को बढ़ावा देना, option number D. Next question है 128 नंबर क्वेश्चन, भुगतान संतुलन के चालू खाते में भारतीय रुपए को कब पूर्ण रूप से परिवर्तनीय किया गया? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो होगा उन्नीस सौ चौरानवे, option number A. Next question देखते हैं हम, एक सौ नंबर, एक सौ उनतीस नंबर क्वेश्चन, वह वर्ष जिसमें ग्लोबल राजस्थान एग्रेटिक मीट का आयोजन हुआ था। तो दोस्तों ये हुआ था एक सौ उनतीस में, जो 2017 में आयोजित किया गया था, ऑप्शन नंबर ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 130 मुख्यमंत्री एकल नारी सम्मान पेंशन के लिए कौन योग्य है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है 130 नंबर क्वेश्चन का वो होगा विधवा, तलाकशुदा एवं परित्यक्ता महिलाएँ, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी का अपनी अक्ष के प्रति घूर्णन होता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा डी, पश्चिम से पूर्व। 132 नंबर क्वेश्चन, वाहनों के टायरों की बाएँ सतह नालीदार बनाई जाती है। तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा घर्षण बढ़ाने हेतु। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ एक सौ तैंतीस नंबर क्वेश्चन, टमाटर सॉस में प्रयोग में आने वाला जो संरक्षक है वो है सोडियम बेंजोइट, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ चौंतीस, हल्दी में पाए जाने वाला प्राकृतिक रंजक वो है curcumin, option A. Next question है, शरीर में अम्ल क्षार का संतुलन बनता है तो वो क्या बनता है दोस्तों? वो बनता है किडनी, मतलब गुर्दे में बनता है, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन बी ट्वेल्व में कौन सी धातु होती है? तो ये धातु होती है cobalt, option D C O. Next question है, नायलॉन रेशे बने होते, जो नायलॉन रेशे होते हैं वो होते हैं पॉलिस्टर बहुलक के, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा भौतिक परिवर्तन है? तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा गर्म करने पर प्लेटिनम तार का चमकना, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचालीस, इसका जो राइट निम्न में से रासायनिक अभिक्रिया, दोस्तों इसमें जो रासायनिक अभिक्रिया वो बतानी है, तो इसका जो राइट आंसर है वो होगा ए, सीओ ऑक्सीकारक अभिकर्मक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 140, नीले रंग का खनिज लेपिस लजुली जिसका उपयोग अर्ध कीमती पत्थर के रूप में किया जाता है, तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों पर्शियन ब्लू, हल्का नीला, option number D. Next question है, पहली फसल जिसका जीनोम अनुक्रमित किया गया था, तो दोस्तों वो था चावल, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आनुवांशिकता रूपांतरित गोल्डन राइस का आविष्कार की कमी लड़ने के लिए किया जाता है, तो किसकी कमी लड़ने के लिए किया जाता है दोस्तों? इसका राइट आंसर होगा वो होगा option C, vitamin A. Next question है, हृदय में थेम्बियन वल्व पाया जाता है, वो पाया जाता है दाएँ आलिंद में, ऑप्शन ए। गुणसूत्रों की संख्या की भिन्नता से उत्पन्न विकार के संदर्भ में निम्न में से सही विकल्प चुनिए। इसमें क्या है दोस्तों, सही विकल्प बताना, तो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, मतलब ए में तीन है, बी में दो है और सी में एक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पादप संवर्धन की किस तकनीकी से विषाणु रहित पौधे प्राप्त किए जा सकते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा विभज्योतक संवर्धक, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा नीला हरा शैवाल एकल कोशिका प्रोटीन की तरह प्रयुक्त होता है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है, जो इसका राइट आंसर है वो है एस्परजिलस R G A, option number C. अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी संरचना मस्तिष्क का भाग नहीं है? तो इसका सही आंसर होगा वो होगा trabeculae carneae, option number A. Next question है, एंटीथ्रोम्बिन थर्ड और प्रोटीन सी का कार्य रुधिर थक्का जमने की प्रक्रिया में किससे सुमेलित है? तो इसका राइट आंसर होगा होगा heparin, option B. Next question है, कुक और ओर्नेथ काउंट का उपयोग की गणना के लिए किया जाता है। तो किसकी गणना के लिए किया जाता है? न्यूट्रोफिल्स की गणना के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सा विटामिन युग्म जल में घुलनशील नहीं है? तो इसका राइट आंसर है वो है दोस्तों जो राइबोफ्लेविन, जो निकोटिनिक अम्ल और एस्कॉर्बिक अम्ल, option number C. Right answer है ऑप्शन नंबर सी। अब दोस्तों हम बात करते हैं जो मैथ के और रीजनिंग के और इंग्लिश के क्वेश्चन है उनके आंसर के। अब दोस्तों हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति ने महिला भ्रूण हत्या और सेक्स चयन के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मोबाइल ऐप लॉन्च किया। तो वो लैम्प जो मोबाइल ऐप था उसका नाम था selfie with the daughter, option number C. Question number दो है, क्यू आर कोड में कितने पोजीशन डिटेक्शन पैटर्न होते हैं? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो होता है तीन, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, प्रथम भारतीय माइक्रो प्रोसेसर कौन सा था? प्रथम जो भारतीय माइक्रो प्रोसेसर था वो था दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, शक्ति। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, उदयपुर सौर वेधशाला को किस अंतर्राष्ट्रीय वेधशाला के मॉडल के अनुसार डिजाइन किया गया है? तो ये किया गया दोस्तों जो सौर वेधशाला बिग बियर लेयर कैलिफोर्निया में थी उसके आधार पर। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2018 में राजस्थान आईटी दिवस कब से कब तक मनाया गया था? तो दोस्तों ये मनाया गया था जो 19 मार्च है उससे 21 मार्च के बीच में। अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर छः, रंगीन मॉनिटर में रेफरेंस बफर को यह भी कहते हैं, उसे कहते हैं दोस्तों pix map, option number B. Next question है, नासा के मानव रहित लैंडर का क्या नाम है जिसे हाल ही में मंगल ग्रह पर उतारा गया? तो दोस्तों इसका जो राइट नेम है वो है InSight, option number A. Next question है, किस कारण की वजह से समाक्षीय तार शोर के प्रति कम ग्रहण सम होते हैं? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों वो है बाहरी कंडक्टर, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, वह डिवाइस जो हस्तलिखित छापों के कंप्यूटर इनपुट के लिए कोडित करेक्टर में परिवर्तन करता है। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर सी, डिजिटायर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर दस, कंप्यूटर की पंचम पीढ़ी में पी एल एस एल तकनीकी को किस तकनीकी में परिवर्तन किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है option number A, U L S I. अगला क्वेश्चन नंबर ग्यारह, वह राजस्थान पोर्टल जो राज, राजकीय दस्तावेज व प्रमाण पत्रों को डिजिटल स्थापित करने की सुविधा देता है। तो दोस्तों ये देता है जो Raj E Volt, option number B, Raj E Volt. अगला क्वेश्चन है दोस्तों, राजस्थान में कब भामाशाह डिजिटल परियोजना योजना का शुभारंभ किया गया था? तो भामाशाह योजना इसका जो प्रारंभ किया गया वो किया गया था चार सितंबर 2018 को। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तेरह, ब्लूटूथ तकनीकी का प्रयोग रूप से उपयोग किस प्रकार के नेटवर्क में होता है? तो ब्लूटूथ का जो प्रयोग होता है दोस्तों वो होता है पेन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा सॉफ्टवेयर स्कैन किए गए टेक्स्ट को संपादन योग्य टेक्स्ट के रूप में अनुवादित करता है? तो दोस्तों ये करता है जो OCS होता है, ऑप्शन नंबर ए वो करता है। अगला क्वेश्चन है, मॉड्यूले जो मॉड्यूकुलर स्केल कंप्यूटर को क्या नाम दिया गया? तो उसको नाम दिया गया दोस्तों जो नैनो कंप्यूटर है वो, option number C. Next question है, अब क्वेश्चन है रीजनिंग का, बर्फ जल एवं ठोस के मध्य संबंध को दर्शाने वाली आकृति का चयन कीजिए। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा दोस्तों option number C. Next question है, एक निश्चित भाषा में एस यूएन को हैश एस स्टार लिखा जाता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों, इसका राइट आंसर है option number B. Next question है, चार सेंटीमीटर भुजा के एक घन को रंगा जाता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों अट्ठारह नंबर क्वेश्चन का क्वेश्चन का, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी आठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, उसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो होगा ऑप्शन नंबर डी छत्तीस। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बीस, इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा option number C. Next question की बात करें दोस्तों तो कथन वाला क्वेश्चन है, तो इसका जो राइट आंसर है ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन है, इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, मतलब तीन और चार दोनों भी सही है। अगला क्वेश्चन है श्रृंखला वाला, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा 125, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन नंबर तेईस, कथन और निष्कर्ष वाला, तेईस नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, मतलब इसमें एक ही आंसर सही है। अगला क्वेश्चन नंबर है क्वेश्चन नंबर चौबीस, मिश्रण में एल्कोहल तथा पानी के चार अनुपात तीन के अनुपात में यदि इस मिश्रण को पाँच लीटर पानी और मिला दिया जाए तो अनुपात चार अनुपात पाँच हो जाता है। तो दिए गए मिश्रण में एल्कोहल की मात्रा क्या होगी? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों जो चौबीस नंबर क्वेश्चन है उसका है ऑप्शन नंबर ए दस लीटर। अगला क्वेश्चन है कितने वर्षों में पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस चार प्रतिशत दर से, तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है जो ऑप्शन नंबर बी तीन वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों छब्बीस नंबर क्वेश्चन, छब्बीस नंबर क्वेश्चन है उसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अब सत्ताईस नंबर क्वेश्चन देखते हैं जो कथन एवं निष्कर्ष का है। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर सी, केवल एक और तीन निष्कर्ष सत्य है।
क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का जो राइट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर सी पैंतीस सौ। क्वेश्चन नंबर उनतीस, क्वेश्चन नंबर उनतीस है, उसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर बी पच्चीस हज़ार। अब क्वेश्चन नंबर तीस की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर तीस है, उसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी पच्चीस प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर इकतीस, अब दोस्तों इंग्लिश के क्वेश्चन आ गए, आप देख सकते हैं। जो पहला इकतीस नंबर क्वेश्चन है, fill in the blank with one of correct option with given below. तो इसका इकतीस नंबर क्वेश्चन है, इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी शाह। अगला क्वेश्चन है, to form new word the prefix a can be the added to which one of the following. तो इसका बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी बेड। अगला क्वेश्चन है, change the changing the following sentence interrogative sentence. तो इसका तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर है दोस्तों option number D. Next question की बात करें क्वेश्चन नंबर चौंतीस, तो क्वेश्चन नंबर चौंतीस का राइट आंसर है सी द और ए। अब question number thirty five, question number पैंतीस की बात करते हैं दोस्तों, जल्दी करो अन्यथा तुम लेट हो जाओगे। इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है तो इसका राइट आंसर होगा make haste otherwise you will be late. अब क्वेश्चन नंबर छत्तीस, नेगेटिव, करेक्ट नेगेटिव सेंटेंस देखना है इसमें, तो इसका जो राइट आंसर है थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन का, तो इसका राइट आंसर होगा she is not always stupid. Question number सैंतीस, तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, इसका जो राइट आंसर है वो होगा टू। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, तो दोस्तों आप देख सकते हैं जो क्वेश्चन नंबर अड़तीस है उसका राइट आंसर है option number B, after all gardening we did the sun shining on the flower flower beds make a beautiful sight. Question number उनचालीस, उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, उसका आप आंसर देख सकते हैं दोस्तों ऑप्शन नंबर डी होगा इसका, some someone has invited me to the party. Active voice passive voice का सेंटेंस है दोस्तों ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चालीस, तो दोस्तों ये लास्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं जो इस ये इन जो डायरेक्ट स्पीच है इसका क्वेश्चन है, इसका जो राइट आंसर है वो है दोस्तों option number B, she said will you come with me. तो दोस्तों ये थी मेरे द्वारा दी गई थोड़ी बहुत जानकारी, आपको जानकारी अच्छी लगी होगी, अगर अच्छी लगी है तो वीडियो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर दोस्तों अभी तक नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और साथ में बेल आइकन भी दबा दें। दोस्तों अपने कमेंट करना न भूले, कमेंट जरूर करें कितने नंबर आ रहे उसके आधार पर मैं आपको जल्दी ही जो एक्सपेंडेड कट ऑफ है उसका वीडियो लेके आने वाला हूँ। तो चलो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।